हेलो बच्चों, let us read the question. Question कह रहा है show by diagram how can we use a rheostat as a potential divider. So before solving this question, let us first understand the key concept of this question. Key concept. अब इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट क्या है हमें समझना है, व्हाट इज अ rheostat. तो rheostat, R H E O, rheostat. अब rheostat क्या होता है? rheostat एक वेरिएबल रेजिस्टर होता है। It is a variable, variable resistor होता है। It is a variable resistor that is used to control the electric current flow, जो करंट फ्लो को चेंज कराता है, क्योंकि वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है तो इस वजह से करंट फ्लो चेंज होगा, जिसकी वजह से पोटेंशियल जो होगा वो डिफरेंस हो जाएगा। तो हमें पता है क्या वी क्या होता है, इक्वल्स टू आई आर होता है। अब ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस चेंज होगा, जिसकी वजह से करंट चेंज होगा, जिसकी वजह से पोटेंशियल चेंज हो जाएगा। सो, इसका यूज़ क्या है? इसको यूज़ करते हैं ताकि पोटेंशियल डिफरेंस जो है दो पॉइंट के बीच में चेंज किया जा सके। सो, अब इसका सिंबल कैसा होता है, ये बनता कैसा है, तो ये कुछ एक सर्कुलर सा होता है, ये कुछ ऐसा बना होता है जिसमें अंदर कॉइल लगे होते हैं। इसके दो फिक्स्ड पॉइंट होते हैं, जैसे ए पॉइंट और ये बी पॉइंट इसके फिक्स्ड पॉइंट है, और एक पॉइंट होता है ये सी पॉइंट जो स्लाइडिंग होता है। स्लाइडिंग का क्या मतलब है? स्लाइडिंग का मतलब है कि ये पॉइंट जो है वो स्लाइड हो सकता है, बी की तरफ जा सकता है और ए की तरफ जा सकता है। ठीक है, ए से दूर या बी से पास ऐसे जा सकते हैं। तो अब हम मान लेते हैं हमारे ये सर्किट है, ये हमारा सर्किट है, हमारे पास में ये वी वोल्ट की बैटरी है, वी वोल्ट की बैटरी है और ये रजिस्टर है हमारा। ये पॉइंट हमारे पास में ए है, ये बी है और करंट इसमें फ्लो हो रहा है आई। और rheostat का जो सिंबल होता है वो हमारा कुछ इस तरीके से होता है। इस पॉइंट को मान लेते हैं हम सी है ये। तो हमें पता है आई क्या होता है, वी बाय आर, और आर ए टू बी होगा इस पूरे सर्किट का। तो इसको हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। तो अब हम मान लेते हैं कि पहली इक्वेशन आ गई, तो हमने जो diagram बनाया था उसको दोबारा बना लेते हैं। ये हमारी बैटरी हो गई, ये हमारा रेजिस्टेंस हो गया, और हमने यहाँ पे क्या लगा दिया था, एक rheostat. ये पॉइंट हमारे ए पॉइंट, बी पॉइंट और ये सी पॉइंट थे। यहाँ से हमने बताया अब जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसके अक्रॉस ये वो होगा क्या, वी बी सी। तो वी बी सी क्या लिख सकते हैं हम, वी बी सी क्या लिख सकते हैं, वी बी सी हम लिख सकते हैं I into R B C, B और सी के अक्रॉस। तो आर बी सी हम क्या लिख सकते हैं, आई क्या, आई हमने निकाला था, क्या हो गया था first equation, V upon R into A B, इस पूरे सर्किट का इंटू आर बी सी। ठीक है, ये हो जाएगा। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि मान लीजिए हम कोई एक दो सिचुएशन लेते हैं कि जो rheostat है उसको हम मूव कर रहे हैं और टुवर्ड्स ए ले जा रहे हैं। So if we move या स्लाइड कर रहे हैं हम इसको, स्लाइड, स्लाइड rheostat जो सी हमने माना है टुवर्ड्स ए, ए की तरफ हम ले जा रहे हैं। तो ए की तरफ ले जाएँगे तो जब आप यहाँ से देख सकते हैं अभी पोटेंशियल डिफरेंस इतना है, रेजिस्टेंस क्या है बी और सी के बराबर, तो जब ए की तरफ ले जाएँगे तो रेजिस्टेंस हम देख रहे हैं बढ़ रहा है, आर बी सी बढ़ेगा, तो आर बी सी हमारा इंक्रीज होगा। तो जब हम आर बी सी हमारा इंक्रीज होगा तो हम यहाँ पहली हमारी जो इक्वेशन है हम इससे देख सकते हैं। तो जब हमारा आर बी सी इंक्रीज होगा तो हमारा ये था वी बी सी, तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि हमारा आर बी सी इंक्रीज हो रहा है। तो जब आर बी सी इंक्रीज होगा तो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस बी और सी भी इंक्रीज होगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस बी और सी भी इंक्रीज होगा। तो जब पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस बी और सी इंक्रीज हो रहा है तो इस वाली इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन ले बोल लेते हैं। अब हम उसको rheostat को जो है उसको स्लाइड करते हैं टुवर्ड्स बी, तो हम सेकंड देते हैं that if we slide, if we slide C को टुवर्ड्स बी की तरफ, अब हम बी की तरफ स्लाइड कर रहे हैं, तो जब बी की तरफ स्लाइड कर रहे हैं तो हम यहाँ से देख रहे हैं कि जो आर बी सी है वो डिक्रीज हो रहा है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं आर, तो यहाँ से देख सकते हैं आर बी सी क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, रेजिस्टेंस जो है वो कम हो रहा है। तो जब resistance R B C decrease होगा तो हमें सेकेंड इक्वेशन से देख सकते हैं कि क्या होगा, वी बी सी जो है वो भी डिक्रीज हो जाएगा, इट विल डिक्रीज, तो वी बी सी भी डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, तो वी बी सी डिक्रीज हो गया। तो इसका मतलब है कि अगर हम रेजिस्टेंस वेरी कर रहे हैं, रेजिस्टेंस चेंज कर रहे हैं, तो वोल्टेज भी वेरी हो रहा है। आर बी सी को इंक्रीज कर रहे हैं तो वी बी सी इंक्रीज हो रहा है, आर बी सी को डिक्रीज कर रहे हैं तो वी बी सी डिक्रीज हो रहा है। यानी जब हमने रेजिस्टेंस चेंज किया तो यानी पोटेंशियल वेरी हुआ, तो यानी पोटेंशियल वेरी हुआ तो एक potential divider की तरह काम कर गया ये। तो यानी this prove that a rheostat can be used as a potential divider. Potential divider का यहाँ पे क्या मतलब है, यानी पोटेंशियल को ये वेरी कर सकता है, वोल्टेज वेरी कर सकता है। So we have proved by the diagram that a rheostat can be used as a potential divider. Hope you understood it well. Best of luck.